नमाश्कार दोस्तों मा ड्ब्राटर भाविश्ष आज की विडियो में अपने देखने वाले हैं कि आप अपने डाजेशन को कयसे इंप्रूब कर सकते हैं आप अपने इक अब अपने बाड़ी में घ्लू कोई मेडिशन किया सकता है आपको बता देएं कि हमारी बाड़ी सरीर के अंदर जाता है लेकिन जो हम खा रहे हैं वो उसमें important पांच nutrient होते हैं पत्ता पांच nutrient होते हैं उसमें protein होता है carbohydrate होता है fat होता है में आपके minerals and multi vitamins होते हैं and final इसमें water होता है इते पांच important food substance होते हैं जिसको body हमारी क्या करती है absorb करती है इसको दाल चावल सबजी रोटी fruits के बारे में ही पता है वो इन में से इन 5 हो nutrient को absorb करता है और आतों से absorb हो जाए और शोशित हो जाए तो सलाइवा में होता है फिर वह जो खाना है खासक के नीची के और पाहिर से नीची के कहां जाएगा आपके stomach में जाएगा अमाशे में जाएगा जैसे हमाशे में जाता है तो वहां दो important चीज़ को मिलती है पहला HCL मिलता है HCL क्या होता है खाने में वह मिल जाता है और खाने में जो present आपके जो हीटानू होते हैं उनको मार देता है ठीक है ताकि अंदर जाके infection ना पैदा करें दूसरा यह HCL की उपस्तिती में ही वहां पर एक enzyme activate होता है इसका नाम होता है पैपसीन जो हमारे खाने में प HCL जो है और पैपसिन जो है वह important काम कर रहा है फिर खाना जो है नीचे के खत्क कर चोटी आत में पहुँंचता है और चोटी आत में जाने के बाद वहां पर ऑफजाते और पैंक्रैटिक जूस निकलता है जो बाइल है वह हमारे लीवर में बनता है लीवर जो हमारा बाह ब पानी में घोल दिता है किसको बाइल को बतलः एक तो करता है पहला यह लेकर लेकर आपके लिपड यो पिडिलिपोड होते हैं उसको ऐसे भाग में तोड़ते हैं थाकि हमारी बॉडूर्डी करता है यह पर बॉडिपर काम इजसंटा है और द Wasp के दवरा बtså में हमारे सलाइवा के दारा नहीं होपाता है उसको फाइंडली डैसे exist करता है तो हमारी मुझ में कारद सलाइड के द्वारा स्टमक में हो रहा है प्रोटीन का और चोटी याउत में हो रहा है आपके फैट का इस परकार से जो बड़े हेल्दी रखना और अश्पर्सक्री रखने लिए क्या है सबसे पहले आपको बता दू जो बैस्ट टाइम होता है स्लाइवा में एंजाइम का हमारे इस टमक में रात के आठ सुबह अट से लेके रात बाद राद रात में नवाजे-्तस बज invert खाते हैं तो आप जाया नहीं नहीं क्योंकि यह bachty प्र में प्रेशंन तो प्र हमार आएगा पिन आपको लुक्ति ओम पर अजिए गृच्पी प्रोटीन भरकी पॉपर आपके रोटीन कारभॉर्य फेट तूट जाये ऊप्स्थित हो जाए यह संदा में दूसर क्या करना है आपको जो खाना-कने का टाइम बता दिये मैंने आपको सेकंड क्या करना आपको जो खाना है एक दम भर पेट नहीं खाना जब खाना खाते हैं तो कम से कम आपको 75% मतलब आपको जो आपका 100% में से 75% खाना है ताकि आपका जो इस्टमक है वो थोड़ा सा कैसा रहे, खाली रहे, गैप रहे, क्योंकि जो इस्टमक होता है, उसमें एक important process होती है, जिससे SCL उसमें मिलता है, यदि आपने पूरा भर पेट खाना खाली है, बहुत सारा खाली ओवर राइट कर लिए, तो खाना पूरा इस्टमक में उपर तका जाएगा, जिससे बचना चाहते हैं, तो आप खाना खाने, खाना खाएं, लेकिन थोड़ा सा कम खाएं, ताकि खाने में प्रापर SCL मिल जाए, और SCL का जो side effect हमारे यहा खाना खाने के तुरद बाद आपको नहीं बैठना है, खाना खाय तुरद जाके बैठना नहीं है, खाना खाने के बाद आपको 15-20 मेंट का simple सा walk करना है, ठीक है, वो walk क्या करेगा आपके जो खाने को proper set कर देगा, खास कर हम बात करते हैं, जो हाइटर सर्मिय के patient होते हैं, उनके लिए खास करें, खाना खाने के तुरद बात करते हैं, खाना खाने के तुरद बात पानी नहीं पीना है, खाना खाने के तुरद बात पानी नहीं पीना है, क्योंकि प्रोटीन का डाजेशन है, वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि प्रोटीन का एंजाइम तभी काम करता ह जब वहां पर SCL का concentration जादा होता है और यदि आपने खाना खाने के तुरद बड़ पानी पी लिया तो जो SCL हो जाएगा और एंजाइन की activity कम हो जाएगी इसलिए खाना खाने के लगभग आदा घंटे के बाद आपको क्या करना चाहिए पानी पीना चाहिए वह आपके proper प्रोटीन की डाइशन को हेल्प करता है आपका पेट आपको अच्छे फूट्स खाने चाहिए ताकि आपका लीवर अच्छा हो और लीवर प्रॉपर काम करेगा तो प्रॉपर बाइल बनके आएगा और अच्छी फंक्शन आपको मिलेगी अगली हम बात करते हैं यदि आप खाने में सुबह और शांग के दोनों खाने में सलाद कर लें सलाद कर लेंगे तो कम से कम एक क्रटोरी सलाद लें नीबू लेकर नीबू डालके लिए नमक नहीं लेना है कि सलाद करता है उसमें आपको बेस्ट फाइवर मिलता है जो कहीना कहीं आपके आतों के मुमेंट को पहिना कहीं आपके आतों की absorption की process को बढ़ाते हैं बैट cholesterol को जाने से रोपते हैं extra sugar को जाने से रोपते हैं तो आपको सलाद में तकड़ी गाजर मूली यह आप चुकंदर यह सब आप ले सकते हैं सुबह और शाम के खाने मन ठीक है इसके लावा आपको रो जाना यदि साइस करने चाहिए रोप में हो किसी फॉर्म में हो यदि आप यह सब करते हैं और लास्ट नॉट लीस्ट यह आपका है रात की नीन यदि आप रात में प्रॉपर नीन लेते हैं छे घंटे की रात की नीन लेते हैं ठीक है तो यह आपके पूरे digestion program को healthy रखेगा आपको healthy करक आपको कोई दवा मत लीजिए आपको प्रॉला में इस चीज को फॉलो करिए और आप देखिए जैसे आपने खाना खाने का टाइम चेंज कर दिया आपको उस दिन से ही आपको रिजट मिलना चालो हो जाएगा तो मैंने आपको बताए इसको proper follow करना है और follow करके अपनी body को healthy digestion को proper बना के रखने वाली रखना है ठीक है यह दिया कोई कोश्चन हो था मुझे कमेंट कर सकते हैं और इस परकार के दिए वीडियो आपको पसना आते हैं प्लीज लाइक लाइक बटन पर लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार दोस्तों